ग्राम सबास थाना थाना गगा के दलीतों को दबंगों के शारे पर कतित तौर पर उनके उत्पीडन के मामले में बहुजन समाज पार्टी के कारेकरता उने ADG को अपना ग्यापन सौपा ग्यापन सौप ने आये बहुजन समाज पार्टे के जिला अध्यक्ष घंस्याम राही उत्तर परदेश विधान परिसत के पुर्व सभापती गनेश शंकर पांडे सहीद भारी संख्या में बहुजन समाज पार्टे के कारेकरता मौजूद रहे ADG दावाश शेरपा प्रतिनीधी मंडल की बातों को सुनने के बात कहा कि किसी के साथ कोई नाइंसाफी नहीं होगी लेकिन अगर कोई दोशी होगा तो उसे बक्से भी नहीं जाएंगे अपने मांग के संबन में गोरकपु न्यूस सनवादाता से बात करते हुए घंश्याम राही और पुर्विधान परिसाद अध्यक्ष गनेश शंकर पांडे ने बताया अध्यक्त आपसे यह पिछ्छा है कि इसमें निश्पच चांथे वहां का यस्टो ने बदमाशी किया समझोते के नाम के ठाना पर बुलाया गया पहले से वहां अपर अपर आधी बैठा हुआ है उसको देखते ही वह लोगो हमारना पिटना शुरू किये पर दोरोगा साहब एपनी बहात नी दिखाना शुरू किये बोली लगी है चार चार दो इंजड है प्रतिक्रियादी बहुत अच्छा नहीं था हो जो हुआ उसके बाद पूरी खिल नेता मुसासर के मामले में किसी बख्षती नहीं चाहिए पार्टी का हो चाहिए पार्टी का हो तो हम लोग साब साही जंग से काम किये होते तो थाने कंदर तो बड़े-बड़े की हवा खर साब अपनी बहादरी दिखा कि बोली चलाए नहीं हो सकता है और थाने में सर थाने में तो हम लोग साज चाहते हैं कि कानून का राज हो थाने एक तरीके से कानून का मंदिर मानते हमानी लोगरीव आदमी तो दरोगा जी से क्या हमगाट से मिल करके खुस होता है जब अगर पुलिस ने मतलब निस्पा जो इसे कारवाई नहीं किया तो उसमें और भी खट ना हो सकती है और भी तरखासता इसे पर सकते हैं तो कोई भी घटना हो उसके पहले सक्रिता निभानी पड़े के निश्पट जुन से यसुप तोहां सतत्काल से खटा दीजिए अगर सब्सक्राइब तो घटना नहीं हो खटती है वैसे मुझे भी लगाए वह एसी बात थी नहीं जिसकी इस पात नहीं थी अब है बीबात तो है वहां वह वह लामसाबाद की भूमी पर शही है गलत है जिया है वह नेकिन इत्ती बड़ बात थी नहीं तर यह जमीर के मै अब सुनना पड़ता है लेकिन आप उस मामले के तो डिटेल में एस डियम और सियो उसके बाद एसकी जाज करवाई रहे हैं कोई इसमें आगे से कोई दोसी आभी ना छूटे और इसका सिरूसे इसमें जाज और करवाई हो और एस सब्सक्राइब इस बात है कि आप सुपर आप नियुक्त देख लोग उसमें विर्कुल सही हो जान बिर्कुल निस्पक्स हो रहे हैं जो अच्छा तो नहीं हुआ लेकिन अब इसका यहीं नहीं कि दिल्दोस कहीं तुसे जाए से ठीकिना अब इस बात कर लो और कुछ ऐसो की भूमिकाल की बारे में भी आए जिए जर्शो तो तत्कार कोई शटा है बोजन समाज पाटी का एक प्रसनित मंडल आज माननी केजी जी साब से मिला है कल 15 तारिक को गगहा थाना के अंतरगत सेजूल काश के एक बस्ती है उस बस्ती में जमीन का बिबाद था और इस 14 तारिक घटना है उस 15 तारिक को यसो जी ने दोनों पच्छों को थाने में गुलाया और दोनों पच्छ जब थाने में पहुंचे तो जो दोसरा पच्छ था उसने यसो के सामने ही लाठी जंजों से मारना पिटना सुरू किया और जो यसो थे उन्होंने गोलियां चलाई इसमें 3-4 लोग घायल हुएं बड़े बुरे धंग से घायल हुए हैं और पुलिस के अधिकारी लोग गोली की घटना को सिरे से नकार रहे हैं एक तरीके से की जटला रहे हैं जबकि गोली लगी है मेटकल कालेज में लोग भरती है उनके पैरों गोली फंसी है हमारे पास उसका प्रूफ है एक सरी रिपोर्ट है उसकी हमारे पास प्रूफ है तो कुल मिला करके इस बड़े पैमाने पर सेडूल काश का उत्पीडन हुआ है हम लोगों ने मांग किया है इस घटना के निश्पच जाच हो और जो भी दोसी है उसके खिलाब सक्षत कारवाही हो और इसके पहले थाना धच को निलंबित करके वहां से हटाया जाए तभी नियाय मिल सकता निथ्या नहीं मिल सकता है मानि एडिजी सहब ने हर मुद्दे को बड़े गंभिरता से सुना है देखा है और उन्होंने पूरा आस्वासन दिया है इस घटना में की निश्पच जाच कराएंगे और दोसी को बक्सा नहीं जाएगा ऐसा इन्होंने आस्वासन दिया है कोई समय सीमा भी निधार्द की गई है या आप की हैं हम लोग तो रिक्वस्ट किये हैं हमारा प्रतरित मंडल ने मानिश सभापती महदय जी पूर सभापती महदय जी और मानिश सुधीर जी निराला जी बरजेश जी और हमारे नगर के अध्धैस और हमारे हरेंदर रयादो जी एजाज भाई तमाम साथ ही लोग यहां पर मौजूद हैं सबके सामने बात वही है और हम लोग तो पुरा विश्वास के साथ यहां पर आये हैं और हमें पूरा उमीद है कि हमें नयाय मिलेगा हम लोगों ने जी जी साब से इमान किया है इसकी गंभीता से जांच कराए गया जो भी दोशी वेक्ति हैं उनके खिलाब करी करिकारवाई किया जाए है तो दिन के उजाले के तरह साथ है जगह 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 दल्चों का उस्विजन हो रहा है कि सरकार के उन्य सब्सक्रावाई